नमस्कार, स्वागत है आज के इस ऑनलाइन क्लासेज में। मैं महेंद्र बाना आपके लिए लेके आया हूँ कक्षा 11 के भौतिक विज्ञान के चैप्टर नंबर 7 के एक टॉपिक जिसका नाम है Centre of mass, और आज हम उससे संबंधित कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने जा रहे हैं। न्यूमेरिकल क्वेश्चन में हमने Centre of mass से संबंधित कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करने का प्रयास करेंगे। तो आज का पहला जो क्वेश्चन है द्रव्यमान केंद्र से संबंधित, वो इस प्रकार है कि a body is made of two particles whose masses are 4 gram and 6 gram. एक कोई बॉडी है जो दो पार्टिकल से मिलकर बनी हुई है और उसके द्रव्यमान जो है, मास जो है 4 ग्राम और 6 ग्राम है, और उनके पोजीशन कोऑर्डिनेट जो है वो है 1 4 minus two centimetre and 2 3 7 centimetre. Find the position of centre of mass. Total पूरा क्वेश्चन हो गया। A body is made of two particles whose masses are 4 gram and 6 gram respectively. The position coordinate of this particles are 1 4 minus two centimetre and 2 3 7 centimetre respectively. Find the position of centre of mass for these particles. यानी कि एक पिंड दो कणों से मिलकर बना है जिनके द्रव्यमान क्रमशः 4 ग्राम व 6 ग्राम है। इन कणों की स्थिति निर्देशांक क्रमशः 1 4 माइनस दो सेंटीमीटर है व 2 3 7 सेंटीमीटर है। ये अलग अलग X one Y one Z one इन सब के मान है। इस कण तंत्र के द्रव्यमान केंद्र की स्थिति ज्ञात करो। गेट बंद कर दे। तो हम मान के चलते हैं कि ये जो कण तंत्र है, हाँ पूरा बंद कर देना इसको, हाँ, आराम से अंदर से लगा दे लोग, वरना बार बार स्टक करेगा। हम ये मान के चलते हैं कि ये कोई एक निर्देश तंत्र है, ये एक निर्देश तंत्र है, ये जेड अक्ष है इसकी, ये वाई अक्ष है, ये एक्स अक्ष है, ये इसका ओरिजिन पॉइंट है। एक कण निर्देश तंत्र, ये पहला कण है जिसका द्रव्यमान एम वन है। एम वन का मान वैसे देखें तो कितना बता रखा है इन्होंने, 4 ग्राम बता रखा है, और इसके स्थिति निर्देशांक भी बता रखे हैं। स्थिति निर्देशांक बता रखे हैं 1 4 माइनस दो, वन फोर माइनस टू। एक दूसरा पार्टिकल और है एम टू, जिसका मास इन्होंने बताया है सिक्स ग्राम। कोऑर्डिनेट इसके हैं टू थ्री और सेवन। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है, जैसे ये वन लिखा है पहला, तो ये एक्स वन की वैल्यू है, यानी पहले पार्टिकल की एक्स अक्ष से कितनी डिस्टेंस है। और अगर मैं इनको पोजीशन वेक्टर जैसे ये बताना शुरू कर दूं, इसका आर वन और इसका are to ऐसे बता दो तो अभी, लेकिन ये क्वेश्चन दे रखा है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में। आप याद रखो बच्चों, किसी भी पार्टिकल के लिए, जैसे ये पार्टिकल है, इसके लिए मैं कह दूं एक्स वाई एंड जेड ये कोऑर्डिनेट है, तो एक्स का मतलब होता है एक्स दिशा में इसकी डिस्टेंस कितनी है, ये डिस्टेंस एक्स डायरेक्शन में, यानी इस अक्ष से मूल सेंटर से एक्स डायरेक्शन में कितनी डिस्टेंस है। वाई का मतलब होता है वाई डायरेक्शन में इसकी हाइट कितनी है या वाई डायरेक्शन में इसका मान कितना है। जेड का मतलब जेड अक्ष जो है, चाहे इधर हो चाहे पीछे की साइड में हो, पीछे की साइड में होगी तो माइनस आ जाएगी, जैसे ये माइनस दो लिखा है तो ये जस्ट बैक साइड की है। मैं अगर ये कंसीडर करूं इस बोर्ड के लिए कि बोर्ड में ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो हमारी साइड का तो प्लस जेड ये हो गया, माइनस जेड इस बोर्ड के पीछे की साइड का हिस्सा हो गया। तो ये डिस्टेंसेज इस प्रकार से कोऑर्डिनेट के रूप में बताई जाती है। तो हम अभी इनका Centre of mass के लिए फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। सबको पता है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट का जो फॉर्मूला होता है या कार्तीय निर्देशांकों में इनका जो सूत्र है वो है कि द्रव्यमान केंद्र की स्थिति पहले एक्स दिशा में, किस दिशा में भाई, एक्स दिशा में, the position, position of centre of mass in x axis, in x axis, x दिशा में क्या हो जाएगा भाई, X C M is equal to M one X one plus M two X two. ये एक्स डायरेक्शन में आ गया क्योंकि दो ही पार्टिकल है, पहले वाले के लिए एक्स वन हो गया, दूसरे वाले के लिए एक्स टू हो गया, बट्टा M one plus M two. अगर बच्चों आप इनको ऐसे भी लिखो पहले, सबसे पहले, पहले तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि एक्स वन का मान जैसे यहाँ दे रखा है एक, एक्स टू का मान यहाँ दे रखा है दो, ऐसे ही वाई वन का मान इधर दे रखा है फोर कोऑर्डिनेट के अंदर, ये four X two Y one का मान है, वाई टू का मान इसने दे रखा है जैसे थ्री, ऐसे ही जेड वन का मान इन्होंने दे रखा है माइनस टू और जेड टू का जो मान दे रखा है वो है सेवन, जेड वन का मान माइनस टू और जेड टू का मान सेवन दे रखा है। ठीक है, तो हम इसको हल कर सकते हैं किस प्रकार। तो बच्चों ये आ जाएगा एक्स सी एम का मान, एम वन का मान मेरे पास है फोर ग्राम, एक्स वन का मान मेरे पास कितना है, जैसे देखें तो वन सेंटीमीटर है एक प्रकार से ही, तो इंटू वन plus M two का मान मेरे पास सिक्स इंटू एक्स टू का मान मेरे पास है दो, कितना है दो, होल बट्टा में M one plus M two, four plus six, ये आ जाएगा एक्स सी एम का मान। तो इसका मान अब बच्चों अपने पास आ गया है four plus twelve, six into two twelve upon ten, तो that is one. X C M is equal to sixteen by ten, one point six centimetre. ये एक्स डायरेक्शन में Centre of mass का मान है बच्चों। ऐसे ही हम लोग ज्ञात कर लेंगे वाई एक्स में इसका मान। वाई एक्स में मान क्या आ जाएगा, देखो वाई एक्स में इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, चेक करते हैं। तो एक्स सी एम का मान आ गया। अब कह देंगे in Y axis the position of C M, centre of mass, the position of C M, centre of mass, Y दिशा में द्रव्यमान केंद्र का मान, तो ये आ जाएगा वाई सी एम बराबर M one Y one plus M two Y two by M one plus M two. याद है ना बच्चों, इधर ये सब मैंने पहले से थोड़ा लिख दिया है कोऑर्डिनेट के हिसाब से इजी वे में करने के लिए। तो क्या आ जाएगा वाई सी एम का मान, वाई सी एम का मान आ जाएगा फोर इंटू फोर। देखो वाई वन का मान कितना है फोर, कोऑर्डिनेट के अंदर पता चल रहा है ऐसे भी यहाँ पर four into four plus six into three whole by four plus six, तो ये कितना आ जाएगा sixteen plus eighteen, sixteen plus eighteen by ten, तो ये टोटल हो जाएंगे थर्टी फोर। कितने हो जाएंगे थर्टी फोर, सिक्स और एट ये हो जाएंगे फोर्टीन का फोर और one, one two three, thirty four by ten, that is one three point four centimetre. इसका मतलब वाई सेंटी, ये वाई, वाई डायरेक्शन में Centre of mass जो है कैपिटल वाई लिख देना, that is one three point four centimetre पर आएगा। ऐसे ही मैं निकाल लूंगा जेड डायरेक्शन में Centre of mass, तो लिख दो नीचे वाला लाइन में in, in Z axis, in Z axis the position of C M यानी Centre of mass, क्या वैल्यू आ जाएगी चेक करते हैं।
That is 1. Z C M is equal to M one Z one plus M two Z two बट्टा M one plus M two. Z C M is equal to M one Z one plus M two Z two whole by M one plus M two. तो एम वन का मान फोर, जेड वन का मान था minus two, plus six multiply Z two का मान कितना है seven whole by four plus six, that is one Z C M. Z C M का मान आ गया minus eight plus six seven जा forty two whole by ten is equal to minus eight plus forty two, that is, that is one thirty two, thirty four, thirty four by ten, that one is 3.4 centimeter. Yes, write down. तो ये थे हमारे पास Centre of mass के कोऑर्डिनेट। तो बच्चों हम इसमें अब ये लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं देखो, इसके जस्ट नीचे दस द कोऑर्डिनेट, इसको भी कोऑर्डिनेट में बता दो क्योंकि इसको भी हमने कोऑर्डिनेट में दिया है। X one Y one Z one सब के मान कोऑर्डिनेट में थे, तो हम Centre of mass का भी coordinate. Thus the coordinate of centre of mass are R C M, क्या आ जाएगा X C M, Y C M and Z C M. तो क्या क्या आ गए भाई, एक्स सी एम का मान आया 1.6 सेंटीमीटर और ये आया है हमारे पास 3.4 और नेक्स्ट भी 3.4, ये आ गए कोऑर्डिनेट। अगर आपको ये कहते सर नहीं इसको तो वेक्टर फॉर्म में हमें लिख के बताओ, अरे भाई आर सी एम को वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो 1.6 आई कैप लिख दो, 3.4 जे कैप लिख दो, प्लस 3.4 के कैप कह दो, ये भी सही है। ये इसके वेक्टर फॉर्म में माना जाता है, कोऑर्डिनेट की फॉर्म में हमने ये लिख दिया, ये कोऑर्डिनेट है इसके। ये हमारा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है find the centre of mass of three particles At the vertices of an equatorial triangle the masses of the particles are 100 gram, 150 gram and 200 gram respectively. Each side of equatorial triangles is 0.5 meter long. ये एक इक्वेटोरियल ट्रायंगल की बात कर रहा है अब की बार। चलो देखते हैं। तो अब अपना क्वेश्चन है, find the centre of mass, find the centre of mass of three particles at the vertices of an equilateral triangle. The mass of particles are 100 gram, 150 gram and 200 gram respectively. Each side of equilateral triangle is 0.5 meter long. समझ में आ रहा होगा सबके कि एक समबाहु त्रिभुज है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और उसके शीर्षों पर तीन कणों को रखा गया है। तो एक समबाहु त्रिभुज के शीर्षों पर रखे गए तीन कणों का द्रव्यमान केंद्र ज्ञात कीजिए। कणों के द्रव्यमान क्रमशः 100 ग्राम, 150 ग्राम व 200 ग्राम है। तो त्रिभुज की प्रत्येक भुजा की लंबाई 0.5 मीटर है। ये हमें क्वेश्चन दिया गया है। देखते हैं, चलो सबसे पहले पहले तो समबाहु त्रिभुज बनाओ, दैट इज इक्विलेटरल ट्रायंगल। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल कह दो भाई, ए बी सी को रिप्रेजेंट कर दो इनको, कुछ करना चाहो तो। ये सेंटर पे मान लो, एक किनारा इसका सेंटर पर मान लो, एक किनारा एक्स एक्सिस में आ जाएगा। इसकी एक वर्टिस जो है या शीर्ष जो है वो सेंटर पर मान लिया ओ पर, ये पी पर मान लो और ये क्यू पर मान लो। और क्या ये भी पता रहना चाहिए, यहां से यहां तक का जो मान है ये 0.5 मीटर है इधर का। ये जो यहां से यहां तक का टोटल जो मान है वो है 0.5 मीटर। यहां से यहां तक की जो साइड है वो भी 0.5 मीटर है। ये सब टोटल लेंथ की मान बात आ रही है। तो हमें मास की भी बात बता रहा है। ये कह रहा है कि एक है 100 ग्राम का, एक है 150 ग्राम का, एक 200 ग्राम का। तो मैं ये कह देता हूं जो ओरिजिन पॉइंट पे पड़ा है वो 100 ग्राम का है, 100 ग्राम्स का है। क्यू पॉइंट पर जो मैंने रखा है वो 150 ग्राम का है। पी पॉइंट पे जो रखा है वो मान लेते हैं 200 ग्राम का। आप इनके मास को इंटरचेंज भी कर सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फाइनल उत्तर वही आना है। That's one.
हो सकता है एक्स वन की जगह वाई वन का वो वैल्यू आ जाए अगर ये 200 ग्राम यहाँ लिखो तो। अब हमें ये भी चेक करना है कि पहले पार्टिकल के कोऑर्डिनेट कितने होंगे, दूसरे पार्टिकल के कोऑर्डिनेट कितने होंगे, तीसरे वाले के कोऑर्डिनेट कितने होंगे, निर्देशांक कितने कितने। ये हमें पता चल गया कि यहाँ से यहाँ तक का मान पॉइंट पांच मीटर है, यहाँ से यहाँ तक पॉइंट पांच मीटर और ये भी पॉइंट पांच मीटर। तो मैंने आपको अच्छे से पहले भी, जस्ट पहले वाले वीडियो में भी ये समझाया था कि हमें कोऑर्डिनेट का मतलब होता है एक्स अक्ष में मान कितना होगा, वाई अक्ष में मान कितना होगा उसका, और जेड दिशा में मान कितना होगा। जैसे मैं इस पहले पार्टिकल की बात करूं, इस कण की बात करूं, तो इस कण के लिए जो निर्देशांक जो होंगे ना बच्चों, एक्स वन का जो मान आएगा ना वो तो आएगा जीरो, क्योंकि एक्स वन के ओरिजिन पॉइंट पे पड़ा है ये। तो दूसरा वाई वन डायरेक्शन में भी तो इसका मान क्या है, जीरो ही तो है, खत्म बात। अब कह दो सर जेड में भी इसका मान देखो, तो जेड वन में भी तो इसका मान जीरो ही आएगा, क्योंकि ये तो मूल बिंदु पर मान लिया हमने। X one Y one Z one सब के मान मैंने किस में मान लिए, मूल बिंदु पर ही मान लिए। क्योंकि इक्विलेटरल जो ट्रायंगल होता है वो एक प्लेन को रिप्रेजेंट करता है, इसलिए जेड की वैल्यू लिखने की आवश्यकता नहीं है। जेड हम उसमें लिखते हैं जो एक वॉल्यूम घेरता हो या आयतन घेरता हो। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल तो एक तल के रूप में होता है, ऐसे जैसे हमें दिख रहा है इसी डायरेक्शन में, तो ये तो प्लेन है, जेड डायरेक्शन में इसका कोई मान ही नहीं है, तो हमें ये लिखने की हमें आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि हर जगह जेड का मान जीरो आएगा। ठीक है, तो हमने केवल एक्स वन और वाई वन का मान लिख दिया। दूसरे वाले में देखें क्यू पॉइंट पर, तो क्यू पॉइंट पर बच्चों एक्स डायरेक्शन में तो इसका मान है, आपको पता होगा ये टोटल पूरी साइड कवर कर रहा है, तो यहां से यहां तक का मान कितना है, पॉइंट पांच मीटर। वाई टू का मान इसमें है जीरो, क्योंकि वाई डायरेक्शन में ये ऊपर उठा हुआ नहीं है। एक बात ये आ गई, पॉइंट पांच इंटू जीरो। अब देखो बच्चों इसके यानी पी पॉइंट पर इसके कोऑर्डिनेट कितने होंगे, ये अंदर लिख देता हूं मैं 200 ग्राम ताकि हमें कोऑर्डिनेट लिखने में आसानी हो जाए। तो P के अंदर यानी इस पॉइंट पर जो मास है उसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे। पहली बात तो ये यहां से कितना ऊपर उठा हुआ है, एक तो इस y का मान चाहिए, ठीक है, एक ये x axis है यानी इस यहां से ये कितनी डिस्टेंस पर है, दोनों मान चाहिए। देखो यहां से अगर आप लंब डालते हो तो वो इसको बाइसेक्ट करता है, इस पूरी आर्म को क्या करता है, बाइसेक्ट, मतलब यहां से यहां तक की डिस्टेंस जो है वो इसकी आधी रह जाती है, पॉइंट पांच की आधी है। इसका मतलब एक्स थ्री का मान तो आ गया पॉइंट टू फाइव, एक बात तो ये, एक्स थ्री का मान कितना आ गया, पॉइंट टू फाइव। चेक करो भाई, यहाँ इक्विलेटरल आप बना के देखो ट्रायंगल, और आप कह दो कि भाई ये हमारे पास एक पूरा पूरा निर्देश तंत्र है। यहां से x का मान तो डायरेक्ट इधर से लंब डाल के देखो तो ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कैसे आएगी, आप इधर से लंब डाल के देखो तो जितनी डिस्टेंस ये होगी उतनी ही डिस्टेंस ये होगी। ये हमारे पास 2.5, इसका मतलब x direction में ये पॉइंट, पॉइंट टू फाइव डिस्टेंस पर है। तो अब देखना है कि यहां से ये ऊपर कितना उठा हुआ है। तो देखो ये एक प्रकार से ट्रायंगल बन गया है P, यहां पर मान लो मैं N मान लेता हूं, तो P से N ये लंब और O से N ये आधार, ये क्या बन गया कर्ण। इसका मान कितना था, पॉइंट पांच। तो चेक करते हैं, ये इसका हाइपोटेनियस, ये इसका परपेंडिकुलर, ये इसका बेस, तो यानी कि हमें तो ये परपेंडिकुलर चाहिए। याद रखो बच्चों, परपेंडिकुलर का स्क्वायर बराबर होता है हाइपोटेनियस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर। तो हाइपोटेनियस का मान कितना है, 0.5 का स्क्वायर प्लस बेस, यहां से यहां तक का मान कितना है, 0.25 का स्क्वायर। देखो अब मुझे पता है नॉर्म डालने से बाइसेक्ट हुआ है, 0.25 इधर बच गया, 0.25 इधर, तो ये तो आ गया पॉइंट पाँच इंटू पाँच तो पंजी पच्चीस, तो पॉइंट टू फाइव आ गया, प्लस ये आ जाएगा point zero six two five और ये आ जाएगा पी स्क्वायर का मान, और माइनस करना है, सब्ट्रैक्ट करना है इसको। जैसे ही आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो परपेंडिकुलर का मान आ जाएगा बच्चों point two five of root three, ये परपेंडिकुलर का मान। इसका मतलब वाई डायरेक्शन में यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है ना वो होती है point two five of root three. लिख दो, ये डायग्राम अच्छे से बना दो बच्चों, डॉटेड बता देना, कोई दिक्कत नहीं है इसमें आपको। ये है वाई थ्री का मान, ये है एक्स थ्री का मान। बना दो डायग्राम, जितना अच्छा बना सको उतना अच्छा बना दो। अब तो हमारे आसान हो गया सारा ही काम। कैसे, हम लिख देंगे दिए गए समबाहु त्रिभुज में निर्देशांकों के मान, दिए गए समबाहु त्रिभुज में निर्देशांकों के मान एक्स वन का मान जीरो है, देखो एक्स टू का मान जो है वो पॉइंट फाइव है, ये पॉइंट फाइव, और एक्स थ्री का जो मान है वो पॉइंट टू फाइव है। ये मीटर में है सारे के सारे, किसमें है, मीटर में, ध्यान रहे इस बात का। वैसे ही वह वाई वन का मान देखो, ये जीरो, वाई टू भी जीरो, ठीक, और वाई थ्री का मान कुछ ना कुछ है, point two five of root three है। बाकी हमें कुछ चाहिए नहीं, तीनों कोऑर्डिनेट्स आ गए, X one Y one, X two Y two and X three Z Y three. Z में इसकी वैल्यू इसलिए नहीं है कि टू डायमेंशनल है, अगर ये वॉल्यूम घेरता तो जरूर हम इसके लिए एक्स वन वाई वन और जेड वन की वैल्यू लिखते हैं, लेकिन Z one Z two Z three तीनों के मान ही जीरो आ जाते हैं इसमें। अब तो हमें ज्ञात करना है इन एक्स दिशा में द्रव्यमान के अंदर, आप लिख सकते हो by given equilateral triangle the coordinates are, लिख दो अंग्रेजी में लिखने वाले, by given equilateral triangle the coordinates are x one का मान ये, एक्स टू का मान ये, एक्स थ्री का मान something, y one y two something. अब कह देंगे एक्स दिशा में द्रव्यमान केंद्र, in x direction, in x direction the CM is, तो X C M is equal to M one X one plus M two X two plus M three X three, that's one. तीन पार्टिकल है ना, इसलिए तीनों को मल्टीप्लाई करते हुए लिखो M one plus M two plus M three, लिख दो बच्चों। तो देखो बच्चों एक्स सी एम का मान कितना आता है, X C M is equal to M one का मान कितना था हंड्रेड, ये hundred M one, X one का मान कितना है into zero plus M two का मान कितना है वन फिफ्टी इंटू एक्स टू का मान कितना है zero point five metre plus M three का मान कितना है टू हंड्रेड into X three का मान कितना है, point two five, zero point two five. तो प्यारे विद्यार्थियों हमारे पास फाइनल आंसर आ गया। होल बट्टा में भी तो आएगा, M one plus M two, hundred plus one fifty plus two hundred, that's one. X C M is equal to that is one zero plus fifteen, ये कितने आ जाएंगे वन फिफ्टी पॉइंट सेवन फाइव, तो शायद ये आ गए सेवेंटी फाइव। वन फिफ्टी को पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, पंद्रह पाँच पिचहत्तर, फिफ्टीन फाइव या सेवेंटी फाइव और एक शून्य ये हट जाएगी तो फिफ्टीन सेवेंटी फाइव। ये कितने आ जाएंगे पचास पॉइंट पाँच, केवल five, point two five that is one, two hundred into point पच्चीस, तो ये आ जाता है फिफ्टी। एक प्रकार से फोर्थ हिस्सा है, पॉइंट टू फाइव का मतलब चौथा हिस्सा दो सौ का। ये कितने हो जाएंगे हंड्रेड, वन फिफ्टी ये समथिंग, तीन सौ, चार सौ, साढ़े चार सौ, फोर फिफ्टी, तो कितने आ जाएंगे that is one twenty five. Seventy five plus fifty कितने आ जाएंगे one twenty five upon four fifty. X C M check करो भाई, ये आ जाएंगे फाइव से मल्टीप्लाई हो रहा है, ये डिवाइड हो रहा है, ये तो फाइव से मल्टीप्लाई हो रहा है ट्वेंटी फाइव टाइम्स, ये फाइव से मल्टीप्लाई हो रहा है नाइन्टी टाइम्स, फिर फाइव से और मल्टी डिवाइड करो इसको, फाइव से डिवाइड करेंगे फाइव, इसको फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन फोर एटीन आ गया। तो X C M is equal to five by eighteen metre. Similarly in Y direction the C M या position of C M, position of centre of mass, C M का मतलब Centre of mass क्या आएगा देखो, वही सूत्र वही formula, Y C M is equal to, check करते हैं, Y C M is equal to M one Y one plus M two Y two plus M three Y three upon M one plus M two plus M three.
आपको पता है वाई वन का मान कितना है जीरो, वाई टू का मान भी कितना है जीरो, केवल वाई थ्री का मान point two five root three है। वैल्यू रख देंगे तो फाइनल आंसर क्या आएगा वाई सी एम का, चेक करते हैं। तो वाई सी एम का मान देखो, Y C M is equal to M one का मान कितना है हंड्रेड, एम वन का मान कितना है hundred, Y C M is equal to M one hundred into Y one का मान zero plus one fifty into zero, डेढ़ सौ इंटू जीरो, फिर क्या आ जाएगा एम थ्री, एम थ्री का मान है two hundred into zero point two five root three, बट्टा में क्या आ जाएगा भाई सौ प्लस डेढ़ सौ प्लस दो सौ, ये भी जीरो आ गया, ये भी जीरो आ गया, अकेला ये बचा है भाई जीरो प्लस जीरो प्लस ये फिफ्टी इंटू रूट थ्री आ जाएगा भाई, fifty root three, fifty by root three whole बट्टा में आ जाएगा फोर फिफ्टी। दो सौ को पॉइंट दो पाँच से, अरे एक प्रकार से यूँ समझो बच्चों कि दो सौ है ना, उसको पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या है, हंड्रेड से मल्टी डिवाइड कर दो, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, दो को इससे मल्टीप्लाई करो, फिफ्टी आ गया, सिंपल सी बात। तो ये अकेला इसे फिफ्टी, फिर साथ में मल्टीप्लाई में और है रूट थ्री, तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, तो वाई सी एम का जो मान आया ना बच्चों वो आया है fifty root three by four fifty. अब कुछ और कैंसिल हो रहा है, देखो ये जीरो से जीरो कैंसिल हो रहा है, ये एक प्रकार से मल्टीप्लाई में होता है। ये जो लिख रहे हैं ना फिफ्टी रूट थ्री, इसका मीनिंग होता है fifty into root three, that's one, इसका मतलब मल्टीप्लाई में है इसके साथ ये, तो मल्टीप्लाई वाले तो कैंसिल हो ही सकते हैं। तो ये कितने से शून्य से शून्य कैंसिल, फाइव से ये नाइन बार कैंसिल, तो रूट थ्री बाई नाइन आ गया बच्चों वाई सी एम का मान। इसको और थोड़ा हल कर देते हैं, चलो ये मिटा देते हैं बीच वाला, आगे देखते हैं क्या आंसर आएगा। एक्स सी एम के पास में लिख देते हैं वाई सी एम को, जस्ट इसके नीचे लिखना है ये, चेक करते हैं।
Y C M is equal to root three by nine है ना, इसको मैं और लिख सकता हूं कैसे भाई, रूट थ्री बट्टा थ्री इंटू थ्री लिख सकता हूं, और रूट थ्री से थ्री को काटेंगे तो रूट थ्री टाइम्स कटेगा, क्योंकि root three into root three का जो मान है वो थ्री होता है। तो अगर एक रूट थ्री से ऊपर मेरे पास मान लो रूट थ्री और ये मल्टीप्लाई में भी थ्री था, इस थ्री एक थ्री को मैंने root three into root three लिख दिया तो ये इससे कट जाएगा, तो फाइनल आंसर मेरे पास बच गया थ्री रूट थ्री, ये भी मीटर में आएगा। तो देख लो बच्चों, अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है हमारे पास, समबाहु त्रिभुज है, तो उसके, उसके द्रव्यमान केंद्र के निर्देशांक जो आएंगे वो पांच बटा अठारह मीटर और दूसरा आएगा वाई डायरेक्शन में एक बटा थ्री रूट थ्री। इस प्रकार के हमारे पास कई सारे क्वेश्चंस हैं, तो इस प्रकार क्वेश्चन करते जाएं। और आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।